हेलो स्टूडेंट, आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग gk के 20 क्लास की क्लास नंबर 3। इससे पहले मैंने gk के 20 क्लास की जो सीरीज़ थी उसके दो क्लास अपलोड कर दिए। आप जाके इसी चैनल के प्लेलिस्ट पे एक बार चेक कर सकते हैं। सारे जो क्वेश्चन है सारे एग्जाम ओरिएंटेड और डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो आज उसी सीक्वेंस में हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास नंबर 3। क्लास नंबर 3 में भी मैंने पुराने वीडियो की तरह 20 क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है, कौन सी गैस मानव की हंसी का कारण बनती है? मानव की हंसी का कारण कौन सी गैस बनती है? आपका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर बी है हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर सी है नाइट्रस ऑक्साइड और ऑप्शन नंबर डी है कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको बताना है कौन सी गैस मानव की हंसी का कारण बनती है। इसमें जो सही ऑप्शन होगा option number C nitrous oxide एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 में लिखा हुआ है कि कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है, यानी सूर्य से अगर देखा जाए सबसे दूर ग्रह का नाम बताना है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है यूरेनस, ऑप्शन नंबर बी है नेपच्यून, ऑप्शन नंबर सी है प्लूटो और ऑप्शन नंबर डी है शनि। तो कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है? तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, नेपच्यून सूर्य से सबसे दूरी पर स्थित है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 में लिखा हुआ है, भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? तो इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है भास्कर, ऑप्शन नंबर बी है इनसैट, ऑप्शन नंबर सी है आर्यभट्ट और ऑप्शन नंबर डी है रोहिणी। तो भारत का पहला उपग्रह कौन था, कौन सा था? जिसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आर्यभट्ट एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में लिखा हुआ है, कौन सी धातु बिजली की सबसे अच्छी चालक होती है? कौन सी धातु बिजली की सबसे अच्छी चालक होती है? आपके पास ऑप्शन है इसमें 4। ऑप्शन नंबर ए में है तांबा, ऑप्शन नंबर बी है सोना, ऑप्शन सी है चांदी और ऑप्शन नंबर डी है एल्यूमिनियम। तो आप बताना कौन सी धातु बिजली की सबसे अच्छी चालक होती है। तो इसमें जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, चांदी एकदम इसका सही आंसर होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 में लिखा हुआ है, किस वैज्ञानिक को रॉकेट मैन के नाम से जाना जाता है? किस वैज्ञानिक को रॉकेट मैन के नाम से जाना जाता है? इसमें जो पहला ऑप्शन है, जिसमें ऑप्शन है विक्रम साराभाई, ऑप्शन नंबर 2 है होमी भाभा, ऑप्शन नंबर 3 है एपीजे अब्दुल कलाम और ऑप्शन नंबर डी है सी वी रमन।
तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो होगा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को हम लोग रॉकेट मैन के नाम से जानते हैं। बहुत से लोगों को ये पता भी होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा हुआ है कौन सा ग्रह सबसे तेज गति से सूर्य का चक्कर लगाता है? तो सबसे तेज गति से सूर्य का चक्कर लगाता है, तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, जो सूर्य के सबसे पास होगा वो सबसे तेज गति से चक्कर लगा सकेगा सूर्य के। तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए है पृथ्वी, ऑप्शन नंबर बी है बुध, ऑप्शन नंबर सी है मंगल और ऑप्शन नंबर डी है शुक्र। तो कौन सा ग्रह सबसे तेज गति से सूर्य का चक्कर लगाता है? इसमें जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बुध एकदम सही जवाब है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा है विश्व का विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात, इसमें जो पहला ऑप्शन ए है नियाग्रा जलप्रपात, ऑप्शन नंबर बी है एंजल जलप्रपात, ऑप्शन नंबर सी है विक्टोरिया जलप्रपात और ऑप्शन नंबर डी है इगुआजू जलप्रपात। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एंजल जलप्रपात विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है कौन सा तत्व हमारे रक्त को लाल रंग देता है? यानी लाल रंग मतलब हम लोग के जो ब्लड है उसका कलर रेड है, वो कौन से तत्व से मिलता है? तो इसका जो ऑप्शन है ए है आयरन, ऑप्शन नंबर बी है सोडियम, ऑप्शन नंबर सी है पोटेशियम और ऑप्शन नंबर डी है कैल्शियम। तो आपको बताना है कौन सा तत्व हमारे रक्त को लाल रंग देता है। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आयरन एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा हुआ है <clears throat> कि कौन सा ग्रह अपनी धुरी पर उल्टा घूमता है? अपनी धुरी पर उल्टा घूमता है, यानी कि जो उसकी जो रोटेशन की जो मेन कंडीशन है उसके विपरीत अपोजिट घूमता है, उल्टा। इसमें जो ऑप्शन ए है बृहस्पति, ऑप्शन नंबर बी है शुक्र, ऑप्शन नंबर सी है शनि और ऑप्शन नंबर डी है यूरेनस। तो कौन सा ग्रह अपनी धुरी का पर उल्टा घूमता है? इसमें जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी शुक्र एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में लिखा हुआ है किस ग्रह के चारों ओर सबसे किस ग्रह के चारों ओर सबसे ज्यादा उपग्रह हैं? यानी किस ग्रह के सबसे ज्यादा उपग्रह हैं, सिंपल ये होगा। इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया क्वेश्चन में। ऑप्शन नंबर ए है बृहस्पति, ऑप्शन नंबर बी है शनि, ऑप्शन नंबर सी है यूरेनस और ऑप्शन नंबर डी है नेपच्यून। इसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शनि एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा हुआ है मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? यानी मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी का आपको नाम बताना है जो ह्यूमन बॉडी में पाई जाती है।
ऑप्शन ए है टीबिया, ऑप्शन बी है फीमर, ऑप्शन सी है ह्यूमरस और ऑप्शन नंबर डी है फिबुला। तो मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? इसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फीमर एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में लिखा हुआ है कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? इसमें जो पहला ऑप्शन है ए है Alpha Centauri, option number B है सीरियस और ऑप्शन नंबर डी है पोलारिस और ऑप्शन नंबर सी है पोलारिस और ऑप्शन नंबर डी है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। तो आपको बताना है कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है। तो इसमें जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number D Proxima Centauri. अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में लिखा हुआ है किस तत्व की परमाणु संख्या छह होती है? किस तत्व की परमाणु संख्या छह होती है? ऑप्शन ए है कार्बन, ऑप्शन नंबर बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर सी है नाइट्रोजन और ऑप्शन डी है हाइड्रोजन। किस तत्व की परमाणु संख्या छह होती है? जिसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कार्बन ऐसा है जिसकी परमाणु संख्या छह होती है, यानी कि एटॉमिक नंबर सिक्स होता है। अब लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में लिखा है कौन सी गैस पृथ्वी में सबसे ज्यादा पाई जाती है? कौन सी गैस पृथ्वी में सबसे ज्यादा पाई जाती है? इसमें ऑप्शन ए है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर बी है नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर सी है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑप्शन नंबर डी है ऑर्गन। तो कौन सी गैस पृथ्वी में सबसे ज्यादा पाई जाती है? इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नाइट्रोजन एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में लिखा हुआ है कौन सा ग्रह सबसे धीमी गति से सूर्य का चक्कर लगाता है? अभी एक क्वेश्चन ऊपर आया था, उसमें लिखा था, पूछा गया था कि कौन सा ग्रह सबसे तेज गति से चक्कर लगाता है। तो मैंने आपसे कहा था सबसे तेज गति से वही चक्कर लगा सकता है जो सबसे पास होगा सूर्य के। तो अब इसमें सबसे धीमी गति कौन सा लगाएगा? तो जो सबसे दूर होगा। तो सबसे दूर ग्रह का आपको नाम बताना है। इसमें ऑप्शन ए है यूरेनस, ऑप्शन नंबर बी है नेपच्यून, ऑप्शन नंबर सी है शनि और ऑप्शन नंबर डी है बृहस्पति। तो कौन सा ग्रह सबसे धीमी गति से चक्कर लगाता है? इसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी एकदम सही हो जाएगा, नेपच्यून। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में लिखा हुआ है कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? पानी में घुलनशील है। तो इसका एक आप ट्रिक से याद कर सकते हैं, गई भैंस पानी में, गई भैंस, भैंस में ऑप्शन क्या क्या आता है? बी और सी। गई भैंस पानी में, तो पानी में कौन कौन से विटामिन घुलेंगे? बी और सी। इसमें जो पहला ऑप्शन ए है विटामिन ए है, ऑप्शन बी विटामिन डी है, ऑप्शन सी है विटामिन ई है और ऑप्शन डी है विटामिन सी। तो मैंने क्या बताया था आपको कि गई भैंस पानी से हम लोग प्रयास कर सकते हैं कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है, विटामिन सी, यानी ऑप्शन डी एकदम सही हो जाएगा।
अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 में लिखा हुआ है कौन सी धातु सबसे ज़्यादा घनी होती है? कौन सी धातु सबसे ज़्यादा घनी होती है? इसमें ऑप्शन ए है सोना, ऑप्शन नंबर बी है प्लेटिनम, ऑप्शन नंबर सी है osmium, osmium sorry, option number D iridium. तो आपको बताना कौन सी धातु सबसे ज़्यादा घनी होती है। इसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑसियम एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में लिखा हुआ है कि कौन सा प्राणी सबसे ज़्यादा समय तक सोता है, यानी सबसे ज़्यादा समय तक सोने वाले प्राणी का आपको नाम बताना है। इसमें ऑप्शन ए है बिल्ली, ऑप्शन नंबर बी है कोआला, और ऑप्शन सी है भालू, और ऑप्शन नंबर डी है चमगादड़। तो कौन सा प्राणी सबसे ज़्यादा समय तक सोता है, ये आपको बताना है। इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोआला एकदम सही हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 में लिखा हुआ है कौन सा तारा सबसे चमकीला होता है? कौन सा तारा सबसे चमकीला होता है? अभी एक ऊपर क्वेश्चन आया था कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नजदीक है, तो उसका जो आंसर था वो था प्रॉक्सिमा सेंचुरी। अब देखते हैं कौन सा तारा सबसे चमकीला होता है। इसमें पहला ऑप्शन ए है सीरियस, ऑप्शन नंबर बी है पोलारिस, ऑप्शन नंबर सी है वेगा, और ऑप्शन नंबर डी है अल्फा सेंचुरी। इसमें जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सीरियस एक, एकदम सही हो जाएगा। सबसे चमकीला तारा सीरियस को कहते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 में लिखा है कौन सी धातु सबसे नरम होती है? इसमें ऑप्शन ए है सोना, ऑप्शन बी है चांदी, ऑप्शन सी है सीसा और ऑप्शन डी है लोहा। तो सबसे नरम धातु कौन सी होती है आपको पता ही होगा, जो जिस तरह मन हो उस तरह हम लोग बना सकते हैं, पीट के पिघला के। तो इसमें जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए सोना एकदम सही हो जाएगा। तो इसी के साथ ये 20 क्वेश्चन हम लोग के कंप्लीट हुए। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो हमें कमेंट करके पूछें। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऐसे ही हम लोग को सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।